सब जानते हैं कि नशा नाश का द्वार है फिर भी जाने अंजाने इसके लट के गुलाम बन जाते हैं जन्जीर तो सोने की सही नहीं लगती तो फिर इस लट की क्या सही होगी नशा सोचने समझने की शक्ती के साथ पूरे शरीर पर प्रहार करता है नशे के आदि व्यक्ती की जिन्दगी तो तभा होती ही है साथ ही उसका पूरा परिवार भी ये शाब जहलता है इस जहर का कहर सभी वर्गों पर असर करता है आर्थिक रोप से कमजोर वर्ग तो जैसे इससे टूट ही जाता है है तो यह एक सामाजिक समस्या मगर इसका समाधान धर्म के रास्ते ही खोजना होगा इसी सोच के साथ कई धार्मिक और सामाजिक संगठनों ने नशा मुक्ती अभियान नामक बड़ा अभियान छेड़ा है तमाकू से लेकर ड्रक्स और गुटका से लेकर शिलोसन तक के नशेड़ियों को इस दानाओ के कैस से आजात कराने की मुहीर की शुरुआत शुक्रवार को वाट करमां 36 के बूरहदेव नगर से की गई अभियान में शामिल लोगों ने मंदिर में पूजा कर इसकी शुरुआत करते हुए संकल्ब लिया कि हर वेक्ति इस जान लेवा आदर से कम से कम दो लोगों को मुक्त कराएगा सुस्त समाज और सुरक्षित परिवार के स्लोगन के साथ घर घर जाकर इस अभियान से लोगों को चोड़ा गया स्वामे विनकाडन के सपने को पूरा करने की जचेश्टा को सर्वोक्तम समाज सेवा की संग्या दी जा रही है इसको धीरे धीरे सभी वार्ट से होकर पूरे शहर में इसको किया जाएगा यही हमारा उद्देश है हम चाहते हैं कि जैसा कि बिड़ी सिग्रेट तमबातू से जिस तरह मुग का कैंसर हो रहा है और साथ में नसे के हालत में जो वाहन चला गाड़ी में सवार हो कर तीन सवारी लड़के जो गाड़ी में सवार होते हैं ट्रक की नीचे दपते हैं इससे बचाने के लिए हम लोग अभी विचार आया है सब को समझाएंगे कि नसे से क्या नुकसान है किड़नी लीवर वगरा जिस तरह से डैमेज हो रहा है साथ में मुग का कैंसर वगरा जैसा की देखने को मील रहा है उससे बचाने के लिए दुरगटनाओं से बचाने के लिए हम सभी को प्रेरित करेंगे देश के लोग जब नशा मुख्थ होंगे तभी देश की उन्रती भी शिखर पर होगी ये बात महिलाओं से बहतर कौन समझ सकता है उनके इर्दगेर्द उनके अपने जिस तरह नशे के गुलाम बन रहे हैं वहटीस उनकी जुबान पर महसूस की जा सकती है चोटे चोटे बच्चे है आजकल के जमाना है अकव अपर बच्चामन टो पाउच खा खा के पूरा बरभ़ाद होगी कोई चीज के नसा के ऐसे नहीं है थे चोटे बच्चे आउ तो आई वह कावण फीक सकते है सुंग सुंग के दीवाना है आज कल की बच्चा बिड़ी सीजार पान गूट का जो मुँ में आई चोई खा जाते। कुछ होगा तब है तो सब एक अठा हो हैं। होना चाहिए। प्रदेश सरकार भी इस अभियान को समर्थन दे रही है क्योंकि उन्हें भी पता है कि नशीली वस्तों से मिलने वाले राजसों से कई सौगुना खर्च उन्हें नशे से पिडित मरीजों की इलाज पर खर्च करना पड़ता है।